Hello students, we are going to discuss the question answer of chapter 15, Standard 10, Subject Social Science, Gujarat Board. Now the question is, write a note on primary sector. हमेh primary sector पे एक note लिखना है. So, the answer is, primary sector is a dominant sector of the Indian economy. अब primary sector देखा जाए ना तो यह dominant. dominant का कहा जाए, किसी भी industries, किसी भी service sector की जो शुरुवात होती है, वो primary sector से ही होती है. क्योंकि primary sector अगर देखा जाए, it consists of agriculture and allied activities such as animal husbandry, fishery, poultry, forestry and mining. इसका मतलब है कि किसी भी secondary industries को जो भी raw material चाहिए ना, वो primary sector वाले ही provide खरवाते हैं. जैसे अगर देख लिया जाए, कोई mineral industry है, for wood industry है, animal husbandry industry है, fishery की है, कोई भी secondary industry ले लो, उनको जो raw material है, वो primary sector provide करवाता है. अगर देखा जाए ना, तो सिग्निफिकेंस और प्राइमरी सेक्टर है, अगर देखा जाए ना, तो सबसे ज़्यादा इंकम प्राइमरी इंडिस्टी ही provide करती है. अगर देखा जाए ना, तो सिग्निफिकेंस और प्राइमरी सेक्टर है ग्रैचुलुलि डिकलाइं प्लाइन देखा जाए ना, तो सिग्निया नी पहले प्राइमरी सेक्टर का बहुत सधा प्रभव होता था पर लेकिन आज, वो दीरे धीरे खतम होकी है, क्योंकि secondary को इनल नों को भड़ा है तो जैसे फ़ाइब शामपल शुन मियदे-शुन है लखड़ी करता है तो वह कि प्राइमेरी बेस्ट्रीजी करता है। यह प्राइमेरी इंडस्ट्रीज है और यह जो जब टीर। प्रॉसेस होने जाएगा डोवले इंडेस फेक्ट्री है वो आपकी सेकेंडरी इंडेस्ट्रीज कहलाईगी थैंक्यू वेरी मच्ट इस कोशन एंड्स ओवर हीर अगर किसी कोई डाट कोई कोशन हो तो वो मुझे कमेंट कर सकते हैं और इस चैप्टर के लिए इनी कोशन आंसर्स मैंने एक्स्प्रेन कर दिये हैं आपको वो कोशन आंसर्स मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उनके लिंक मिल जाएगी थैंक्यू गारी मच्ट